हेलो एवरीवन, आज की इस ऑनलाइन लेक्चर क्लास में हम लोग एक Poem पढ़ेंगे जिसका नाम है चाइल्डहुड। और ये Poem जो है NCERT पैटर्न पे बेस्ड है, UP Board में जो अभी न्यू Syllabus आया है क्लास 11th में ये Poem दी हुई है। तो उसको ये हम लोग समझेंगे आज, इसकी हिंदी को और इस Poem में क्या थीम बताने की कोशिश की गई है, क्या चीज़ बताने की कोशिश की गई है, उस चीज़ को समझेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं इसके बारे में कि Poem क्या है और Poem की थीम क्या है, इसे किसे कंपोज किया है, किसने कंपोज किया इसे। तो मार्कुस नाटन ने इसे कंपोज किया है और Poem का नाम है चाइल्डहुड। चाइल्डहुड का मतलब होता है बचपना। ये एक स्टेज होती है जो हमारी लाइफ में होती है, सभी लोग इसके बारे में अच्छे से जानते हैं। और कुछ अभी हो सकता है Video देख रहे हैं आप लोग, कुछ बच्चे हैं भी इसमें, तो बचपना भी बहुत लोगों के अंदर भरा भी है। तो जो बचपना होता है एक ऐसा हमारा लाइफ का दौर होता है जिसे हम सभी लोग जीना चाहते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब हम बड़े हो जाते हैं तो मन करता है कि वापस से हम बच्चे हो जाएं, और कई बार जब हम बच्चे होते हैं तो उसको फुल्ली एंजॉय करते हैं और उस समय मन के अंदर बहुत से सपने बुनते हैं कि हम जल्दी से बड़े हो जाएं। तो कुछ ऐसा ही होता है बचपना। और मार्कुस नाटन ने किस तरह से इसको बताने की कोशिश की है, चलिए उसे जानने की कोशिश करते हैं Poem के लाइन टू लाइन हिंदी को समझते हुए। तो स्टार्टिंग में ही कहा गया है, Poem एक Poem में मार्कुस नाटन जो है एक विश करते हैं अपने उस गोल्डन पीरियड के बारे में, उस चाइल्डहुड टाइम के बारे में जो उनका समय गुजर चुका है उसके बारे में। कहते हैं कि when did my childhood go. अब ये एक प्रश्न पूछते हुए स्टार्ट करते हैं अपनी बात को। कहते हैं कि मेरा बचपना कब चला गया, यानी कब चला गया मेरा बचपना, कब ख़त्म हो गया मेरा बचपना। वॉज इट द डे, क्या वो एक दिन था, आई सीज्ड टू बी 11, कि जो मुझे 11 होने से रोक रहा था, यानी कि जब 11 वर्ष की आयु थी तब ये बड़े होने लगे, लेकिन उसके पहले की जो आयु थी, क्या वो एक दिन था कि जो ख़त्म हो गया तुरंत ही। वॉज इज दैट टाइम, आगे कहते हैं कि क्या वो एक समय था, I realise the hell and heaven, कि जब मैं ये समझ पाया कि हेल और हेवन, हेल का मतलब नर्क और हेवन का मतलब स्वर्ग, कि जब मैं समझ पाया कि ये हेल क्या होता है, नर्क क्या होता है, स्वर्ग क्या होता है, क्या इसके पहले ही जो था वो बचपना मेरा था तभी गुजर गया। Could not be found in geography, लेकिन ये सब चीज़ें मैं नहीं समझ सकता, यानी हेल और हेवन को मैं नहीं समझता हूँ, क्योंकि could not be found in geography, ये जियोग्राफी में यानी पृथ्वी पर, जियोग्राफी का मतलब यहाँ है नक्शा, कि नक्शे पर कहीं भी ये जगह पाई नहीं जाती है, हेल और हेवन जो है कहीं भी नहीं पाई जाती है। दरअसल इन चार लाइनों के माध्यम से क्या चीज़ थीम है, जरा उसको पहले क्लियर कर लें, फिर आगे बढ़ते हैं। इसमें इन्होंने बताया है कि बचपना जो एक होता है हम लोगों का, एक ऐसी थीम होती है, एक सिंपल हमारी लाइफ का एक ऐसा पड़ाव होता है कि जिसमें हम लोग अपने उस युग को जीते हैं, उस चीज़ों को जीते हैं जब हम प्रॉब्लम से दूर होते हैं। हम धीरे धीरे बड़े हो रहे होते हैं, हम बड़े होने के बाद में मैनहुड की तरफ जाते हैं, यानी कि वयस्क होते हैं, एक पुरुषार्थ हमारे अंदर आता है। लेकिन उसके पहले जब बचपना होता है तो हम छोटी छोटी बातों को क्यूरियोसिटी के साथ देखते हैं, क्यूरियोसिटी के साथ हम प्रश्न पूछते हैं। हमारे अंदर एक मन के अंदर इतनी कोमलता भरी होती है कि हम जिन चीज़ों को भी सीखना चाहते हैं आसानी से सीख जाते हैं और लोगों के साथ में अच्छा व्यवहार करते हैं, ये सब चीज़ें। लेकिन जब थोड़े से बड़े होते हैं, थोड़े से बड़े, पूरे की बात नहीं कर रहे हैं, जब थोड़े से बड़े होते हैं तो हमारे मन का जो विचार होता है वो धीरे धीरे बदलने लगता है। बदलता इस प्रकार से है कि हमें कई बार जो कोई अच्छी सीख देता है हम उसके विपरीत सोचने लगते हैं। कई बार जब कुछ हमें कोई अच्छा समझाने की कोशिश करता है तो हम उस पर अपना निर्णय निर्णय कुछ इस प्रकार लेते हैं कि सामने वाला व्यक्ति जो है कुछ बेहतर नहीं जानता है। यानी हम एक ऐसे युग में प्रवेश करते हैं जो हमारा टीन एज वर्क कहलाता है, ग्रॉन अप्स कहलाता है, और उस समय के टाइम में हम एक ऐसे युग उस पे उम्र पे आते हैं जहाँ पर हम पिछले 11 साल के दौरान किए गए कार्यों को याद भी करते हैं। और उस समय के टाइम में हम मैच्योर तो नहीं होते, मैच्योर मतलब कि हम बड़े तो नहीं होते हैं, लेकिन छोटे छोटे प्रथाओं को, छोटी छोटी चीज़ों को हम विरोध करना शुरू करते हैं। जैसे कोई भी चीज़ अगर हमें बताई जाती है तो हमारे मन में यह प्रश्न आने लगता है कि क्या सच में ऐसा है, ये प्रश्न आने लगता है। इस तरीके से हम प्रश्न पूछना अधिक कर देते हैं, लोगों से प्रश्न पूछना शुरू कर देते हैं और स्वर्ग और नर्क जो चीज़ें हमें लोगों को बताते हैं तो हम उसमें विश्वास कम करने लगते हैं। यानी हम अपने मन का तर्क का प्रयोग करना शुरू कर देते हैं। तो जब देखिए हम अपने तर्कों का प्रयोग करना शुरू कर देते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि बचपना ख़त्म हो गया। तो पोएट भी उसी चीज़ को महसूस करता है और आगे उस चीज़ को बताता है। फिर आगे कहता है कि and therefore could not be, कि इस तरीके से मेरे आसपास तो नहीं है, यानी स्वर्ग और नर्क जियोग्राफी पर यानी मैप पर कहीं मौजूद तो नहीं है, तो मतलब वो चीज़ मैं मानूंगा नहीं। फिर आगे कहते हैं वाज दैट द डे, क्या ये वही दिन था जब मैं अपना बचपना खो गया, यानी मेरा बचपन ख़त्म हो गया था वो दिन। फिर आगे अगले पूछते हैं कि when my when did my childhood go, तो फिर ये पूछते हैं कि मेरा बचपना कब चला गया, यानी कब ख़त्म हो गया। वॉज इट द टाइम, क्या ये वो समय था, I realise that the adults were not, कि ये वो समय था कि वयस्क जब नहीं होते हैं, ये मैं विश्वास कर रहा था। All the they seem to be, कि जो, जो सब ऐसे लगते हैं। They talked of the loved preached of love but did not act so lovingly was that they. अब ये मन में क्या आता है, इनके विचार समझिए। ये कहते हैं कि वॉज दैट टाइम, क्या वो वो समय था कि आई रियलाइज्ड, जब मैंने ये महसूस किया कि अडल्ट्स यानी वयस्क, अडल्ट का मतलब जो हमारे भारत के अकॉर्डिंग 18 ईयर की एज को कंप्लीट कर लें उन्हें अडल्ट कहा जाता है। तो क्या वो अडल्ट्स थे जो वैसे नहीं थे जैसा उनके बारे में सुन रखा था। फिर आगे कहते हैं कि all they seem to be, जो जैसा वो दिखते हैं। तो ये इनके मन में एक बड़ा सा विचार आता है, वो ये भी आता है कि बड़े लोग जो शिक्षा देते हैं, जो किसी चीज़ को हमें सिखाते हैं, अडल्ट होते हैं, समझदार हो जाते हैं, लेकिन जब वो कुछ सिखा रहे होते हैं, कई बार ऐसा होता है कि जो चीज़ वो हमें सिखा रहे हैं वो गुण उनके अंदर स्वयं खुद ही नहीं होता है। तो क्या ये चीज़ें महसूस करते हैं ये? तो ये कहते हैं कि क्या ऐसे ही लोग होते हैं बड़े। फिर आगे कहते हैं कि जो वो बात करते हैं प्रेम की, यानी बड़े लोग, कि प्रेम करो, वो कहते हैं उपदेश देते हैं प्रेम के, लेकिन वास्तव में खुद प्रेम नहीं करते हैं और प्रेम से बोलते तक नहीं हैं। मतलब सामने वाले से कहते हैं कि प्यार से बोलो, प्रेम पूर्वक रहो, लेकिन खुद बदतमीजी से पेश आते हैं, खुद झगड़ा कर बैठते हैं। तो ऐसी चीज़ें हमारे आसपास देखने को मिलती हैं। तो ये सोचते हैं कि मेरा बचपना कब चला गया कि मैं इस युग में प्रवेश किया कर गया कि यहाँ ऐसे लोग भी दिखाई देते हैं। देखिए हमारे समाज में जिस प्रकार की चीज़ें हम लोग देखते हैं, बचपना है, टीनेजर वर्ग है, या हम जब थोड़ा और बड़े हो जाते हैं, वयस्क कहलाने लगते हैं, इन सब पड़ाव पर हमारे मन में बहुत से परिवर्तन होते हैं। इसे आप साइकोलॉजी के स्तर से समझेंगे तो ये होता है कि जब हम बच्चे होते हैं, मन हमारा बड़ा कोमल सा होता है और हमारे हर किसी के साथ घुल मिल जाते हैं और बड़े प्यार से बात करना शुरू कर देते हैं। लेकिन जैसे हम टीनेज यानी टीन एज जो 12 साल से लेकर स्टार्ट होती है, 17 साल के बीच में इस उम्र में हम आते हैं, तो हमारे विचार थोड़ा सा बदलते हैं। हमें अपने लिए सेल्फ रिस्पेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। हम अपने कायदे कानून खुद बनाना शुरू करते हैं, दूसरों की बातों का विरोध करना शुरू करते हैं। कई बार हमें तर्क अपने लगाने की आवश्यकता हो जाती है। जैसे अगर हमें कोई कुछ बताता है तो हम अंधविश्वासी नहीं बनते हैं। हमें लगने लगता है कि हमारे धर्म में कुछ कमियां हैं, हमारे अनुष्ठान में कुछ कमियां हैं, हमारे तौर तरीकों में कुछ कमियां हैं। और हमारे शब्द में आप चीज़ को जस्टिफाई कीजिएगा, हमारे शब्द में आप खुद को नहीं जोड़ते हैं, यानी टीन एज में खुद को जोड़कर अलग कर देते हैं और उसके बाद बाकी लोग को अलग कर देते हैं कि हमारे आसपास तो गलत हो रहा है मगर मैं सही कर सकता हूँ, ये फीलिंग आने लगती है। तो इन सब चीज़ों की होती है। बट जो एडल्ट को हम लोग देखते हैं, जो बड़े लोगों को जो हमें उपदेश देते हैं, हम उनके अंदर भी कमियां तलाशते हैं। वो कमियां इसी प्रकार की, वो उपदेश प्यार का तो देते हैं लेकिन खुद प्यार से पेश नहीं आते हैं। तो इस टाइप की चीज़ें हमें आसपास देखने को मिलती हैं और तब लगता है कि काश बचपना वापस आ जाए। तो फिर आगे पोएट कहता है कि when did my childhood go, कि कब मेरा बचपना चला गया। वॉज इट व्हेन, क्या ये तब हुआ था जब I found my mind was really mine, कि मेरा मन वास्तव में मेरा हो गया। मन हमारा है, मन हमारा वैसे तो बचपन से ही होता है, आप बायोलॉजी को यहाँ मत समझिएगा। मन का मतलब यह है कि मन हमारा कब होता है, मन हमारा मतलब ये है कि कब हम अपने मन का कर पाते हैं। जब हम छोटे होते हैं तो अपने मन का सब कुछ करते हैं, लेकिन कब? जब मम्मी पापा पास नहीं होते, अपने मन से लड़ाई भी कर लेते हैं, अपने मन का झगड़ा भी कर लेते हैं, अपने मन का प्यार भी कर लेते हैं, अपने मन की चीज़ें भी हम शेयर कर लेते हैं एक दूसरे से। लेकिन जब मम्मी पापा साथ में होते हैं तो मन का कुछ नहीं कर पाते हैं, ये फील होने लगता है। लेकिन फिर थोड़ा सा बड़े होते हैं और फिर अपने मन के अंदर उन विचारों को हम प्रवेश करते हैं, उन विचारों को अपने मन के अंदर लाते हैं जो हमारा आसपास का माहौल क्रिएट करता है। जैसे हम अपने मनपसंद के कपड़े पहनना शुरू करते हैं, हम अपने मनपसंद की चीज़ें खरीदना शुरू करते हैं। बचपना जब होता है, देखिए मम्मी ने पापा ने जैसे बाल कटवा दिए वैसे कटवा लिए, जैसे कपड़े पहना दिए पहन लिए। लेकिन जैसे हम टीन एज पर आते हैं, इस उम्र पर, वर्ग पर आते हैं, इस उम्र पे आते हैं, तो हमारे मन के अंदर आता है कि नहीं मुझे ऐसे कपड़े पहनने हैं, कि नहीं मुझे इस प्रकार के बाल कटवाने हैं। तो ये मन की चीज़ें हम करना शुरू कर देते हैं। फिर आगे उसी चीज़ को ही सोचते हैं आगे कहते हैं कि to use whichever way I choose, कि मैं जिस भी प्रकार के अपने रास्तों को चुनूं, producing thoughts that were not those of the other people, वो विचार बिल्कुल वैसे ही होंगे जो दूसरों के जैसे नहीं होंगे। यानी हम एक ऐसे वर्ग पर आ जाते हैं, एक ऐसे पड़ाव पर आ जाते हैं जहाँ पर हमें लगने लगता है कि मैं अपना रास्ता खुद बनाऊंगा, मैं अपने तौर तरीके खुद बनाऊंगा, दूसरों के तरीके से मैं तो नहीं रहूँगा। ये विचार हमारे मन में आने लगता है। फिर उसी समय हमारे मन में यह भी विचार आता है कि but my own and mine alone, कि जब मेरा मन जो है, यानी हमारा मन केवल खुद का होता है, ओन मतलब केवल खुद का और केवल मेरा होता है। यानी कि जब हम अपने अंतरात्मा से पूछते हैं कि व्हाट डू यू वांट, कि तुम वास्तव में क्या चाहते हो, यानी मैं खुद अपने आप से पूछता हूँ कि क्या चाहते हो, तो इस प्रकार के जब हमारे मन में विचार आते हैं तो वो हम एडल्ट होते हैं, बड़े हो रहे होते हैं। लेकिन मन तो यही करता है ना कि वापस से बचपना आ जाए। अभी नहीं करेगा, थोड़े और बड़े हो जाएंगे, एडल्ट हो जाएंगे, फिर करने लगेगा। ये चीज़ें कभी-कभी होती हैं। तो हम कई बार ऐसा सोचते हैं कि काश वो युग को हम फिर से जी पाएँ, ये चीज़। तो फिर पोएट कहता है कि वॉज दैट द वे, क्या ये वही दिन था जिस दिन, दिन मेरा बचपना खो गया। फिर आगे लास्ट की लाइन में सोचते हैं, सोचते हैं और कहते हैं कि where did my childhood go. अभी तक व्हेन कह रहे थे, अब कह रहे हैं वेयर, कि मेरा बचपना चला कहाँ गया है। फिर तुरंत ही इन्हें ध्यान आता है कि it went to some forgotten place, क्या ये किसी ऐसी जगह चला गया है जहाँ भटक गया है, खो गया है। That's hidden in an infant's face, शायद ये उसी जगह खो गया है कि जब एक नवजात, इन्फेंट का मतलब नवजात, गोदी वाला बच्चा जैसे होता है, उसके चेहरे में हिडन मतलब खो गया है, उसके चेहरे में व्याप्त हो गया है। तो बचपना ये बेसिकली देखेंगे तो बचपना आपको किसी बच्चे के चेहरे के अंदर ही मिलेगा, बाकी कहीं नहीं। दैट्स ऑल आई नो, कहते हैं हाँ मैं ये चीज़ जानता हूँ, यानी मुझे पता है कि बचपना कहाँ है। बचपना सिर्फ बच्चे के मासूमियत भरे चेहरे के अंदर मौजूद है, इसके अलावा कहीं भी बचपना नहीं मौजूद है। तो पोएट जो हैं इन सब चीज़ों को सोचते हैं और इस आइडिया को सोचते हैं कि जो उनकी लाइफ में हुआ एडल्ट होते समय, बड़े होते समय, तो वो पुरानी चीज़ों को याद करके सोचते हैं कि काश वो लाइफ फिर से आ जाती। दरअसल बड़े होने पे बहुत सी समस्याएं आती हैं। जज ने इनको, पोएट ने इस चीज़ को जज किया और उस चीज़ को समझा कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। प्रॉब्लम्स ये आती है जब हम बड़े होते हैं तो लोगों की उम्मीदें बढ़ जाती हैं, जब हम बड़े होते हैं तो लोग हमसे अलग तरीके से पेश आने लगते हैं। भाई छोटे बच्चे हैं, अगर आप सोचिए ज़रा एक साल के दो साल के कोई भी गोदी में उठा के प्यार करने लगता है। जब आप बड़े हो जाते हैं यानी दस बारह पंद्रह साल के हो गए, बीस साल के हो गए, तब थोड़ी कोई गोदी में उठा के आपको प्यार करने लगेगा। तो ये चीज़ें बदल जाती हैं। समस्याएं और भी आती हैं कि आपकी जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं, समाज में लोग आपसे अच्छाई की उम्मीद करने लगते हैं। बचपने में आप कोई गलती करते थे तो उसको लोग भुला देते हैं, लेकिन बड़े होने पर कोई गलती आप जब करते हैं तो आपको एक शिक्षा दी जाती है, आपको सुधरने की सलाह दी जाती है। ये परिवर्तन आते हैं। बड़े होने पर मानसिक तनाव बढ़ता है सामाजिक जिम्मेदारियां बढ़ने के साथ साथ। तो ये जो परिवर्तन होते हैं हमारे जीवन में, इसको जो है पोएट ने बताने की कोशिश की है कि किस तरीके से हम लोग अपने मन को फील करते हैं, क्या-क्या चीज़ें हमारी लाइफ में होने लगती हैं। तो आई होप कि पोएम सभी को समझ में आई होगी, सभी को क्लियर हुई होगी। पोएम को फिर से आप रिवाइंड करके दोबारा से देख लें, कोई चीज़ अगर क्लियर नहीं हुई है आपको पोएम बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। इसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर को भी आप प्रिपेयर करें, साथ ही साथ एग्जामिनेशन में इसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं। और ऐसे ही नए लेक्चर और नए Video के साथ नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ASHUTOSH SIR channel.